Bismillahirrahmanirrahim. Uh, my name Dr. Jamil. So we are going to start the immunology. Immunology को करने जा रहे हैं फर्स्ट एड की बुक से। तो let's have a start immunology का पहला लेक्चर। तो immunology को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि what is the immunology, what is the immune system, basically होता क्या है। तो immunology या immune system ये एक नेटवर्क होता है, ठीक है, नेटवर्क होता है, कम्प्लेक्स नेटवर्क होता है किस चीज़ का, immune cells का, ठीक है, immune cells का प्लस ऑर्गन्स का, इम्यून ऑर्गन्स का, immune system organs और immune cells दोनों के जो कम्प्लेक्स नेटवर्क है उसे हम क्या कहते हैं कि इसे जी हम immune system कहते हैं। अब इम्यून, immune cells और इम्यून ऑर्गन्स जिन्होंने एक नेटवर्क बनाया, इसका काम क्या है? इसका काम है कि ये हमारी बॉडी को हेल्प करता है फाइट करने में, किसके खिलाफ, कोई भी पैथोजन आया है या फिर कोई भी डिजीज़ हुई है, कोई इन्फेक्शन डिजीज़ हुई है, तो उसके खिलाफ हमारी जो है ना ये बॉडी की हेल्प करता है कि हमारी बॉडी जो है ना उसके खिलाफ फाइट कर सके। तो रिपीट करूंगा, immunology क्या होती है? Immunology नेटवर्क होता है, कम्प्लेक्स नेटवर्क, किसका? Immune cells का और इम्यून ऑर्गन्स का। इम्यून ऑर्गन्स का दूसरा नाम lymphoid organs भी कहते होते हैं इनको, इम्यून ऑर्गन्स को lymphoid organs भी कहते होते हैं। सो इन दोनों के नेटवर्क को immune system या immunology कहते होते हैं। और इसका काम क्या होता है कि ये हमारी बॉडी को हेल्प करता है फाइट करने में, किसके खिलाफ, कोई भी बाहर से पैथोजन या एंटीजन आया या फिर कोई भी इन्फेक्शन डिजीज हुई तो उसके खिलाफ ये हमारी बॉडी को हेल्प करता है कि हम उसके, उसके खिलाफ जो है ना वो फाइट कर सकें। अच्छा, यहाँ पर अब लफ्ज हमने इस्तेमाल किया है immune cells और immune system organs या फिर lymphoid organs. आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि what is the immune cells and what are the immune system organs. तो इन दोनों को मिला के ये देखिए यहाँ पर एक लफ्ज जो रहा है lymphoid structures, तो इन दोनों को क्या कहते होते हैं, lymphoid structures कहते होते हैं। Immune cells और immune system organs को lymphoid structures कहते हैं, स्ट्रक्चर्स कहते होते हैं। लेकिन अब हम अलग-अलग करके पढ़ेंगे कि हमारे पास ये immune cells क्या होते हैं और immune system organs क्या होते हैं। अच्छा, हमारे पास जो immune cells होते हैं ये क्या होते हैं? Immune cells जो है ना आपके जितने भी वाइट ब्लड सेल्स हो गए, जितने भी white blood cells, let's suppose that कि आपका, अ, बेसोफिल हो गया, आपका इओसिनोफिल हो गया, आपका न्यूट्रोफिल हो गया, आपका बी lymphocytes हो गया, टी lymphocytes हो गया, बी lymphocytes हो गया, तो ये सारे क्या कहलाते हैं, वाइट ब्लड सेल्स कहलाते हैं। इसके अलावा मैक्रोफेजेस का नाम सुना होगा, मैक्रोफेजेस, ये सारे क्या है, वाइट ब्लड सेल्स हैं। और ये पैदा कहाँ पे होते हैं, बोन मैरो में, हमारे बॉडी के बोन मैरो में ये पैदा होते हैं और वहाँ पे ये प्रोड्यूस होते हैं और वहाँ से प्रोड्यूस होने के बाद फिर आगे जाते हैं, डिफ्रेंशिएट होते हैं। यानी आपके जितने भी वाइट ब्लड सेल्स हैं बोन मैरो में प्रोड्यूस होंगे, फिर डिफ्रेंशिएट होंगे कि कोई बेसोफिल बन जाएगा, कोई इओसिनोफिल बन जाएगा, कोई टी lymphocytes, कोई बी lymphocytes, कोई न्यूट्रोफिल, कोई मैक्रोफेजेस, कोई मोनोसाइट, तो ये डिफरेंट सेल्स में मिलकर बन जाएंगे। अब यही सारे सेल्स क्या कहलाते हैं, immune cells कहलाते हैं। तो मेरे ख्याल में immune cells आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब देखते हैं कि immune system organs या फिर जो lymphoid organs होते हैं ये क्या होते हैं। Immune system organs या फिर lymphoid organs क्या होते हैं। Let me raise, साफ करने दें मुझे ज़रा ये स्क्रीन ताकि क्लियर हो जाए, हम, अ, अगला पढ़ सकें। तो ये देखें, अब ये देखें immune system organs क्या होते हैं। अब immune system organs दो तरह के होते हैं, एक होते हैं primary ऑर्गन्स, एक होते हैं secondary organs. अब primary ऑर्गन्स क्या होते हैं? immune system जो ऑर्गन्स, जो primary ऑर्गन्स होते हैं, ये वो वाले ऑर्गन्स होते हैं जहां पर आपके immune cells प्रोड्यूस होते हैं। क्या होते हैं? प्रोड्यूस होते हैं, प्लस दे गेट्स मैच्योर, और वहां पर क्या होते हैं वो मैच्योर होते हैं। तो वो वाले ऑर्गन्स जहां पे जहां पे आपके जितने भी immune cells हैं वो वहां पे क्या हो रहे हैं, प्रोड्यूस हो रहे हैं, पैदा हो रहे हैं एंड गेट्स मैच्योर और मैच्योर हो रहे हैं, तो उनको हम क्या कहते होते हैं, primary ऑर्गन्स कहते होते हैं। ऑफ कोर्स कोई भी बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के बाद वो मैच्योर होता है, तो पहले से वो मैच्योर नहीं होता बल्कि मैच्योर होता है, जैसा कि हम लोग हैं यूनिवर्सिटी या मेडिकल कॉलेजेस में आके ही मैच्योर होते हैं। तो यही सीन है कि immune cells पैदा भी होंगे और मैच्योर भी होंगे, और जिस ऑर्गन में पैदा और मैच्योर होंगे उन्हें हम primary ऑर्गन्स कहेंगे। अब primary ऑर्गन्स की नीचे एग्जांपल दी है कि बोन मैरो और थाइमस दो है। अब वो कहते हैं जो बोन मैरो ये primary ऑर्गन है और इधर जितने भी immune cells हैं उनकी प्रोडक्शन होती है, यानी बी immune cells हैं, बी lymphocytes हैं, टी lymphocytes हैं, सब की जो है ना वो प्रोडक्शन कहाँ पे हो रही है, इन सब की प्रोडक्शन कहाँ पे हो रही है, आपके बोन मैरो में हो रही है। लेकिन वो कहता है बी सेल हो या टी सेल हो, दोनों की प्रोडक्शन बोन मैरो में, लेकिन आपके जो बी lymphocytes हैं, आपके जो बी lymphocytes हैं उनकी मैच्योरेशन कहाँ पे होती है, बोन मैरो में। देखें बोन मैरो भी बी से स्टार्ट हो रहा है और बी सेल्स भी बी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये देखें तो बी सेल्स की मैच्योरेशन कहाँ पे होती है, बोन मैरो में। तो ये चीज याद रख लें कि बी सेल्स की प्रोडक्शन भी और बी सेल्स की प्रोडक्शन भी और मैच्योरेशन भी दोनों कहाँ पे होती है, बोन मैरो में होती है। ठीक है, I think ये समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, थाइमस नीचे लिखा हुआ ये देखिए, ये थाइमस, वो कहता है थाइमस में टी सेल्स मैच्योर होते हैं। इसका क्या मतलब है कि टी सेल्स पैदा तो कहाँ पे होते हैं, बोन मैरो में। ठीक है, बोन मैरो में टी सेल्स की प्रोडक्शन कहाँ पे होगी, बी सेल हो टी सेल हो, जितने भी उनकी प्रोडक्शन बोन मैरो में होगी, लेकिन उनकी मैच्योरेशन कहाँ पे होगी, थाइमस में। थाइमस टी से और टी सेल्स भी टी से, तो टी टी, तो टी सेल्स की मैच्योरेशन थाइमस में होगी। सिंपल सी बात है, जो इस, इस सारे में वो बता रहा है, क्या सिंपल सी बात है, वो कहता है बी सेल हो या टी सेल हो, पैदा कहाँ पे होते हैं, बोन मैरो में होते हैं। ठीक है, अब वो कहता है क्योंकि बी सेल्स बी से स्टार्ट हो रहे हैं तो इनकी मैच्योरेशन भी कहाँ पे होती है, बी सेल से, बी से बोन मैरो में, और टी सेल्स टी से स्टार्ट हो रहे हैं तो इनकी मैच्योरेशन कहाँ होती है, थाइमस में होती है, क्योंकि थाइमस टी से स्टार्ट हो रहा है। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, क्योंकि primary ऑर्गन्स के दो काम है, प्रोडक्शन और मैच्योरेशन। अब बी टी दोनों सेल्स प्रोड्यूस बोन मैरो में, बी सेल्स बोन मैरो में मैच्योर होंगे और टी सेल्स थाइमस में जाके मैच्योर होंगे। तो मेरे ख्याल में ये चीज़ आपको समझ आ गई है कि ये primary ऑर्गन्स हमारे पास क्या होते हैं और उनकी एग्जांपल्स क्या होती हैं और उनमें कौन कौन से सेल्स पैदा होते हैं और कहाँ कहाँ पे जाके मैच्योर होते हैं। अगर यहाँ तक आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें, अदरवाइज रिस्पॉन्स करें ताकि हम आगे बढ़ सकें। ठीक है, तो जल्दी रिस्पॉन्स क्या करें, आई I think सबको समझ आ गया है, तो हम ज़रा आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारे पास secondary ऑर्गन्स। अच्छा, secondary ऑर्गन्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, सिंपल सा पहले समझ लेते हैं, फिर हम यहाँ से रीडिंग करेंगे।
सेकेंडरी ऑर्गन्स क्या होते हैं? Let's suppose that ये बॉडी है किसी भी इंसान की, तो सेकेंडरी ऑर्गन्स हमारी बॉडी के अंदर let's suppose that मौजूद है। अब हमने पढ़ा है कि प्राइमरी ऑर्गन्स के अंदर Immune cells प्रोड्यूस होते हैं, फिर मैच्योर होते हैं। अब मैच्योर होने के बाद, मैच्योर होने के बाद यानी कि हमने एक आर्मी बनाई है, पैदा की है, फिर उस आर्मी को ट्रेनिंग दी है और आर्मी को ट्रेनिंग देने के बाद हम उसको किसी ना किसी हेडक्वार्टर में जाके बिठाएंगे कि आपको एक रिहाइश देंगे जहाँ पे हम अपनी आर्मी को इकट्ठा करेंगे कि हमारी आर्मी वहाँ पे जाके रहे। तो let's suppose that हमारे Immune cells हमारी आर्मी है, फौजी है हमारा, ठीक है, इनको हम लोकलाइज करेंगे कहाँ? सेकेंडरी ऑर्गन्स के अंदर। इनको हम क्या करेंगे वहां पर? इनकी लोकलाइजेशन करेंगे, इनको वहां पे जाके बिठा देंगे कि जाएं जी अब वहां पर सुकून से बैठ जाएं, इंतजार करें, जब आपकी जरूरत पड़ेगी हम आपको बुला लेंगे। अब सेकेंडरी ऑर्गन के अंदर पहली बात कि Immune cells की क्या हो रही है, लोकलाइजेशन हो रही है। दूसरी बात, दूसरी बात कि अब बाहर से कोई भी पैथोजन आ गया जी, यहाँ से कोई भी पैथोजन आ गया, बाहर से किसी भी पैथोजन ने किसी एंटीजन ने अटैक किया तो वो बॉडी के अंदर आ गया। जैसे भी बॉडी के अंदर आएगा तो जो सेकेंडरी ऑर्गन्स पड़े हुए थे ये इसके साथ इंटरेक्ट करेंगे कि चलें जी इसके साथ जरा राब्ता करें कि ये कौन आ गया है हमारे जिस्म में। इसके साथ इंटरेक्ट करेंगे, देखेंगे कि ये तो पैथोजन है, एंटीजन है, हमारे लिए खतरनाक है। तो फिर ये क्या करेंगे, ये अंदर जितने भी बी सेल्स पड़े हुए हैं उनको पैगाम देंगे कि आप जो है ना प्रोलिफरेट करें। अब हमारे पास पहले कितने थे बी सेल? एक था, अब एक से दो, दो से तीन, तो इस तरह सेल्स बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे और तादाद में बढ़ के फिर इसी के पास जाएंगे और इसको जाके क्या कर देंगे, किल कर देंगे। तो इस तरह आपका पैथोजन मर जाएगा। तो दोबारा समझा रहा हूँ कि सेकेंडरी ऑर्गन में क्या होता है कि सबसे पहले सेकेंडरी ऑर्गन में लोकलाइजेशन होगी कि जो Immune cells primary organs में बने थे और मैच्योर हुए थे वो यहाँ पे आके बैठ जाएंगे, उनकी लोकलाइजेशन हो जाएगी। दूसरा पॉइंट, जब पैथोजन अंदर दाखिल हुआ है तो ये पैथोजन के साथ इंटरेक्ट करेंगे, देखेंगे कौन आ गया है, फिर इन Immune cells की प्रोलिफरेशन कराएंगे, इनके नंबर बढ़ा देंगे। नंबर बढ़ाने के बाद यही Immune cells जाके उसी एंटीजन या पैथोजन के ऊपर अटैक करेंगे और उसको किल कर देंगे। तो ये आपके जो है ना सेकेंडरी ऑर्गन्स होते हैं। थोड़ा सा कंसेप्ट मैंने समझा दिया, बुक से रीडिंग करते हैं। I hope so that कि आपको सेकेंडरी ऑर्गन्स भी समझ आ गया होगा, लेकिन अभी बुक से रीडिंग करते हैं तो मजीद क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। तो देखें जरा यहाँ पे सेकेंडरी ऑर्गन में वो क्या बात बता रहा है। देखिए सेकेंडरी ऑर्गन में बता रहा है कि ये देखिए पहले नीचे लाइन पढ़ लेते हैं, allow immune cells to interact with antigen. इसने छोटी सी बात की कि वो एंटीजन के साथ इंटरेक्ट करते हैं, लेकिन मैंने आपको डिटेल में इसके पीछे वाला सारा कंसेप्ट समझा दिया। अब इसके एग्जांपल देखते हैं। spleen हो गया, इसको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे क्या होता है। lymph node को भी थोड़ी देर बाद हम यहाँ पर देख लेंगे क्या होता है। अच्छा, टॉन्सिल्स क्या होते हैं? टॉन्सिल्स जो है ना, आपकी जो टंग होती है, टंग के रूट में, टंग के रूट में, ये टंग की रूट है, तो टंग की रूट में ना दो मैसेज होते हैं छोटे छोटे टिश्यूज के, एक इस साइड पे और एक इस साइड पे। जो टंग की रूट होती है उसकी ऑन ईच साइड, एक इस साइड पे और एक इस साइड पे छोटे छोटे मैसेज होते हैं। इन मैसेज को हम क्या कहते होते हैं? टॉन्सिल्स कहते होते हैं। अच्छा, इन टॉन्सिल्स का काम क्या है? क्योंकि टॉन्सिल्स भी क्या है, सेकेंडरी ऑर्गन्स हैं। अगर किसी भी चीज आपने मुंह से कोई भी चीज ली और उसके अंदर क्या थे, पैथोजेंस थे। तो सेम ये वही किरदार अदा करेगा कि कोई भी पैथोजन आएगा तो ये इसके अंदर जितने भी Immune cells पड़े हुए थे वो उसके साथ इंटरेक्ट करेंगे और जब देखेंगे कि ये कोई पैथोजन है तो उनको प्रोलिफरेट कराएंगे, नंबर में बढ़ाएंगे और इसको जाके वो क्या कर देंगे, किल कर देंगे। तो इस तरह ये पैथोजेंस को मार देते होते हैं। सिंपल सा था, टॉन्सिल्स आपकी जो टंग की रूट होती है उसके हर साइड पे एक टॉन्सिल पड़ा होता है और बिल्कुल उसी तरह काम करता है कि पैथोजन को जो है ना किल करता है, उसको मारता होता है। अच्छा, पेयर पैचेस क्या होते हैं? अगला अगला उसने एग्जांपल दिया है पेयर पैचेस की। तो पेयर पैचेस क्या होते हैं? पेयर पैचेस, ये पेयर पैचेस क्या होते हैं? अच्छा, आपकी let's suppose है स्मॉल इंटेस्टाइन की जो है ना वो स्मॉल इंटेस्टाइन है, तो वो कहता है स्मॉल इंटेस्टाइन में अंदर की तरफ क्या होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन होती है। तो let's suppose that ये म्यूकस मेम्ब्रेन है, वो कहता है म्यूकस स्मॉल इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन में ऐसी ग्रुपिंग होती है छोटे छोटे फोलिकल्स की, ठीक है, क्या होती है, छोटे छोटे फोलिकल्स की ग्रुपिंग। Let's suppose ये हमारे पास क्या है, फोलिकल्स है। वो कहते हैं इन फोलिकल्स की ग्रुपिंग होती है, फोलिकल्स यहाँ पे इकट्ठे हुए होते हैं, तो कहते हैं इन फोलिकल्स को, इन फोलिकल्स की ग्रुपिंग को जो स्मॉल इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन में है, इन्हें हम क्या कहते होते हैं, पेयर पैचेस कहते होते हैं। और ये फोलिकल्स क्या होते हैं, ये हम यहाँ पे जो है ना ये lymph node में आगे जाके पढ़ते हैं कि फोलिकल्स क्या होते हैं। बस अभी इतना देख लें कि आपके स्मॉल इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर इन फोलिकल्स की ग्रुपिंग होती है और इन ग्रुपिंग को हम क्या कहते होते हैं, पेयर पैचेस कहते होते हैं। और पेयर पैचेस का काम क्या है, वही सेम चीज सेकेंडरी ऑर्गन है, कोई भी पैथोजन आपकी जीआईटी से गुजर रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में आया है, तो ये उसके साथ इंटरेक्ट करेंगे, इम्यून सेल, Immune cells को नंबर में बढ़ाएंगे और इसके पास भेज देंगे, वो उसको जाके किल कर देगा, तो आपका पैथोजन मर जाएगा। तो मेरे ख्याल में आपको प्राइमरी ऑर्गन्स भी समझ आ गया कि प्राइमरी ऑर्गन्स में सेल की प्रोडक्शन भी होती है और मैच्योरेशन भी होती है, और सेकेंडरी ऑर्गन्स जो है ना एंटीजन के साथ इंटरेक्ट करते हैं, Immune cells को जगा देते हैं, फिर उनको प्रोलिफरेट करते हैं ताकि वो पैथोजन को जाके मार सकें। और ये उनके उनके हमने अभी एग्जाम्पल्स भी देख ली है। यहाँ तक अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। हमने immune system की डेफिनेशन पढ़ी है, हमने lymphoid structures देखे हैं, हमने Immune cells देखा है, हमने immune system organs के प्राइमरी ऑर्गन्स और उनके काम और एग्जांपल्स पढ़ी हैं, हमने सेकेंडरी ऑर्गन्स पढ़े हैं, उनके काम और एग्जांपल्स पढ़ी हैं। अगर यहाँ तक आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो आप जल्दी से पूछें ताकि हम आगे बढ़ सकें। चलें जी, कोई क्वेश्चन नहीं है तो let's move forward. तो सबसे पहला जो हमारे पास सेकेंडरी ऑर्गन, ये lymph node, हम lymph node पढ़ते हैं कि lymph node बेसिकली क्या होता है। तो lymph node को स्टार्ट करते हैं। तो वो कहते हैं lymph node a secondary lymphoid organ, of course secondary lymphoid organ है, इधर हमने देख लिया है, has many afferent but has one or more efferent. Afferent क्या होती है, जो किसी चीज को लेके आती है, जो किसी चीज को आपकी तरफ लेके आती है, और ईफ्रेंट जो किसी चीज को आपसे दूर लेके जाती है, वो क्या होती है, ईफ्रेंट होती है। ये तो सिंपल सा था। वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है इसमें मैनी एफरेंट होती है। ये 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 देख लें, ये सारी आपकी जो है ना ये स्ट्रक्चर है, डायग्राम है आपके lymph node की। आपके lymph node की डायग्राम जो है ना वो बिल्कुल किडनी की तरह की होती है, ठीक है। तो वो वो कह रहा है कि इसमें मैनी एफरेंट होते हैं। देखिए एक एफरेंट ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया। वो कहते हैं एफरेंट तो मैनी होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन ईफ्रेंट एक होती है या मोर होते हैं, यानी एक होंगे या दो होंगे आपके ईफ्रेंट, लेकिन आपके जो एफरेंट हैं वो मैनी होते हैं। तो ये सिंपल सी बात बता रहा है कि जो लेके आते हैं इसकी तरफ वो ज़्यादा होते हैं, जो इससे दूर लेके जाते हैं lymph को, lymph lymph को जो फ्लूइड होता है lymph वेसल्स में, उसको जो दूर लेके जाती हैं ई फ्रंट वो एक होती है, और जो इसकी तरफ लेके आती हैं वो ज़्यादा होती है। सिंपल सा कंसेप्ट था, मेरे ख्याल में समझ आ गया होगा आप लोगों को। सो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, अगली चीज़ वो बता रहा है कि यहाँ पर आप रीडिंग में देख सकते हैं, वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि इनकैप्सुलेटेड विद ट्रेबेकुले। वो कहता है कि इनकैप्सुलेटेड ट्रेबेकुले यानी ये कैप्सुलेटेड किया होता है, इसके गिर्द ये देखें, ये देखें ये कैप्सूल दिखा रहा है, इसके इर्द गिर्द ये कैप्सूल होता है, ये ट्रेबेकुले का, ये इस तरह का, ये इसके इर्द गिर्द जो है ना ट्रेबेकुले का कैप्सूल होता है, इसीलिए कहते हैं कि ये कैप्सुलेटेड होता है, यानी अंदर से पैक होता है। ट्रेबेकुले बेसिकली जो है ना आपका ये स्मॉल बीम लाइक स्ट्रक्चर होती है टिश्यूज की, इस तरह की, बिल्कुल ये इस तरह की। ये देख लें यहाँ पर, ये देखें, ये दिखा रहा है, ये देखें, ये बिल्कुल बीम टाइप जो है ना ये एक स्ट्रक्चर होती है, इसे क्या कहते होते हैं, ट्रेबेकुले कहते होते हैं, स्मॉल टिश्यूज की होती है। तो यही बात वो वहाँ पे बता रहा है, क्या बता रहा है कि इनकैप्सुलेटेड विद ट्रेबेकुले होता है, ठीक है। अच्छा, अगली वो बता रहा है कि इस lymph node का फंक्शन क्या होता है। Functions are non-specific filtration by macrophages, circulation of B and T cells and immune response। अच्छा, ये क्या यहाँ पे कह रहा है, सिंपल सी बात बता रहा है कि ये let's suppose आपका lymph node पड़ा हुआ है जो कि एक सेकेंडरी ऑर्गन है, इसके अंदर वो कहता है कि आपके इसके अंदर जो है ना आपका मैक्रोफेज पड़ा हुआ है, इसके अंदर आपके बी सेल्स पड़े हुए हैं, इसके अंदर आपके टी सेल्स पड़े हुए हैं, ठीक है। वो कहता है यहाँ से ब्लड सर्कुलेशन है, तो आपको पता है ब्लड सर्कुलेशन के अंदर ब्लड होता है, तो बाज़ दफ़ा इस ब्लड में जो है ना कोई पैथोजन आ गया है, कोई भी एंटीजन आ गया जो आपके लिए नुकसानदेह है, तो let's suppose that के आपका जो है ना ये पैथोजन आ गया है, ये एक पैथोजन था जो कि ब्लड में आ गया है, तो वो कहता है इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है कि ये अपने मैक्रोफेज, बी सेल्स और टी सेल्स की मदद से ये जो ब्लड था इसकी फिल्ट्रेशन करेंगे। फिल्ट्रेशन का मतलब इसमें जितने भी पैथोजेंस हैं उसको अपने पास बुला लेंगे, आइए जी जरा गपशप करते हैं आपके साथ जरा, और फिर उनको क्या कर देंगे, ये किल कर देंगे। और ये इसके साथ ये फिल्ट्रेशन कैसे करते हैं, ये फिल्ट्रेशन करते हैं इम्यून रिस्पॉन्स एक्टिवेशन के जरिए। सेम वही बात कि इन्होंने अंदर लोकलाइजेशन की हुई थी immune cells की, फिर ये कोई भी पैथोजन देखेंगे उसके साथ इंटरएक्शन इंटरेक्शन करेंगे, इंटरेक्शन करके इसके पास जितने भी पैथोजेंस हैं उनके नंबर बढ़ा देंगे। जब इनका नंबर बढ़ जाएगा तो ये नंबर बढ़ के इसी पैथोजन के पास जाएंगे और इसको क्या कर देंगे, किल कर देंगे। तो ये सिंपल सा इसका मतलब ये फंक्शन होता है कि ये फिल्ट्रेशन करेंगे ब्लड में जितने भी पैथोजेंस होंगे मैक्रोफेजेस, बी lymphocytes और टी lymphocytes की मदद से इसको फिल्ट्रेट कर लेंगे, यानी ब्लड को साफ कर देंगे और पैथोजेंस को अपनी तरफ निकाल लेंगे। तो मेरे ख्याल में आपको ये समझ आ गया होगा कि lymphoid सिंपल होता क्या है और उसका फंक्शन क्या होता है। अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं that is much important, और इसको ज़रा गौर से सुनिएगा, ठीक है। तो अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, ज़रा देखें नीचे डायग्राम की तरफ आ जाए। अब डायग्राम में हम देखेंगे कि वो कहता है कि जो आपके पास जो lymph node होता है इसके थ्री पार्ट्स होते हैं इसके स्ट्रक्चर में। वो कहता है एक इसका सबसे आउटर पार्ट होता है ये यहाँ तक, और इसका एक मिडल वाला पार्ट होता है और इसका ये अंदर वाला। कहता है सबसे आउटर पार्ट को वो कहता है हम Cortex कहते हैं, और मिडल वाले पार्ट को Paracortex कहते हैं, ठीक है। और सबसे अंदर वाले पार्ट को Medulla कहते हैं, इनर मोस्ट पार्ट को क्या कहते होते हैं, Medulla. बिल्कुल किडनी की तरह के, मतलब जैसे किडनी की शेप होती है बिल्कुल उसी तरह की इसकी शेप होती है lymph node की, ठीक है। शायद आपको लग रहा होगा किडनी है, किडनी नहीं है, ये lymph node है और उसी तरह की इसकी शेप होती है। तो सबसे आउटर Cortex, फिर आपका Paracortex, फिर आपका Medulla हो गया। वो कहते हैं आपका जो Cortex होता है इसमें बी सेल्स जो है ना लोकलाइज होते हैं। आपके Immune cells की कौन सी टाइप, बी लिम्फोसाइट जो है ना वो यहाँ पे लोकलाइज होते हैं, यहाँ पे आराम से बैठे हुए होते हैं। और कहते हैं आपके जो Paracortex है वहां पे आपके टी सेल्स, कौन से टी सेल्स लोकलाइज होते हैं और आराम से बैठे हुए होते हैं। और वो कहते हैं जो आपका Medulla है वहां पे कौन से सेल्स होते हैं, प्लाज्मा सेल्स होते हैं जो वहां पे आराम से और सुकून से बैठे हुए होते हैं। अब आपको प्लाज्मा सेल्स के बारे में पता नहीं होगा, वो जब हम Medulla को डिटेल में पढ़ेंगे तो वो हम वो इंशाल्लाह प्लाज्मा सेल्स आपको बताएंगे क्या होते हैं। अब वो कहता है Cortex के अंदर बी सेल्स होते हैं, याद कर ले। Paracortex में क्या होते हैं, टी सेल्स होते हैं, और Medulla के अंदर क्या होते हैं, प्लाज्मा सेल्स होते हैं। सिंपल सी बात आप बताता है, क्या बात बताता है, वो कहता है अगर किसी बैक्टीरिया ने अटैक किया है, आपकी बॉडी में किसी बैक्टीरिया ने अटैक किया है, तो lymph node के कौन से सेल्स जो है ना उसके साथ इंटरेक्ट करेंगे और इंटरेक्ट करने के बाद प्रोलिफरेट करेंगे और उसके ऊपर अटैक करेंगे, तो वो होते हैं आपके पास बी सेल्स। वो कहता है देखें बैक्टीरिया बी से और बी सेल्स भी बी से, तो जैसे ही बैक्टीरिया अटैक करेगा तो आपके बी सेल्स उसके साथ इंटरेक्शन करेंगे, इंटरेक्शन करने के बाद अपना नंबर बढ़ाएंगे, यानी नंबर ज्यादा कर लेंगे। अब मुझे ये बताएं बी सेल्स कहाँ पे थे, बी सेल्स Cortex में थे। जब बी सेल्स बढ़ जाएंगे तो Cortex का एरिया बढ़ नहीं जाएगा? ऑफकोर्स बढ़ जाएगा, क्योंकि बी सेल्स बढ़ गए। पहले इसका यहाँ तक एरिया था, अब इसका एरिया थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तो आपका Cortex साइज में क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब अगर आप जब पल्पेट करते हैं lymph node को या किसी भी तरीके से आप देखते हैं इसकी हिस्टो को कि आपका जो Cortex है वो साइज में बढ़ा हुआ है, तो आप इजीली कह सकते हैं कि हमारी बॉडी में जिन पैथोजन ने अटैक किया है वो क्या है, बैक्टीरिया है। क्योंकि जब बैक्टीरिया अटैक करेंगे बी सेल्स एक्टिवेट हो जाएंगे और बी सेल्स प्रोलिफरेट करके नंबर्स में बढ़ेंगे, और जब बी सेल्स प्रोलिफरेट करके नंबर में बढ़ेंगे तो आपके Cortex का जो साइज है वो बढ़ जाता है। तो मतलब Cortex का साइज बढ़ गया तो मतलब अटैक किन्होंने किया हुआ है, बैक्टीरिया ने किया हुआ है। अच्छा, ये तो था आपके Cortex के बारे में हल्का सा। अब आपके Paracortex में क्या होते हैं, टी सेल्स होते हैं। अब let's suppose that जिन्होंने अटैक किया है वो क्या है, वायरस है। जब वायरस अटैक करेगा तो फिर आपके बी सेल नहीं बल्कि इस वक्त टी lymphocytes जो है ना वो इंटरेक्ट करेंगे, प्रोलिफरेट करेंगे और जाके वायरस के ऊपर अटैक करके उसको मार देंगे। अच्छा, जब एक वायरस अटैक करेगा तो आपके टी सेल्स बढ़ जाएंगे। जब टी सेल्स बढ़ेंगे तो मुझे बताएं Paracortex का साइज बढ़ नहीं जाएगा, जिस तरह Cortex का साइज बढ़ा था बी lymphocytes बढ़ने से। अब टी lymphocytes Paracortex में होते हैं, वायरस ने अटैक किया, टी lymphocytes प्रोलिफरेट करेंगे, तादाद में बढ़ेंगे, तो आपका Paracortex साइज में बढ़ जाएगा। अब ये यहाँ पर और ये यहाँ पर चला जाएगा। अगर Paracortex साइज में बढ़ गया है तो आप कह सकते हैं कि अटैक किन्होंने किया है, वायरस ने किया है। अच्छा, इसको याद करने का नमूने किस तरह है, सिंपल सा है कि आप लोग टीवी तो देखते होंगे कि जब वायरस अटैक करेगा तो टी lymphocytes इंक्रीज होंगे, टी lymphocytes इंक्रीज होंगे तो Paracortex साइज में बढ़ जाएगा। अच्छा, आगे है Medulla, और Medulla में प्लाज्मा सेल्स किस तरह काम करते हैं इसको हम थोड़ा आगे जाके थोड़ा थोड़ा सा आगे जाके पढ़ेंगे। जब Medulla पढ़ेंगे तो इसको हम डिटेल में पढ़ लेंगे कि ये बेसिकली क्या होता है। मेरे ख्याल में ये आपको समझ आ गया होगा। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ कि जब बैक्टीरिया अटैक करेंगे तो बी सेल्स एक्टिवेट होंगे, प्रोलिफरेट करेंगे, इनका नंबर्स बढ़ेंगे और Cortex का साइज बढ़ जाएगा। जब वायरस अटैक करेगा तो आपके टी सेल तादाद में बढ़ेंगे और आपका जो साइज Paracortex का है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो I think so that ये समझ आ गया था, समझ आ गया होगा आपको। अगर आपको कोई क्वेश्चन है यहाँ तक तो आप पूछ सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब हम बुक से इसकी रीडिंग करते हैं कि ये बुक में क्या कहता है, क्या क्या इसकी पार्टीशन करता है, ठीक है। अब हम इसको ज़रा डिटेल में पढ़ते हैं, बुक से रीडिंग भी करते जाएंगे और इसको ज़रा डिटेल में भी हम लोग इसको देखते जाएंगे। चलें जी, अब हम देखते हैं कि जी ये lymph node तो हमने फोलिकल्स, अब बेसिकली फोलिकल आपके Cortex रीजन में होते हैं। हमने अभी कहा ना कि सबसे आउटर रीजन जो है ना ये इसका Cortex था lymph node का, तो ये फोलिकल्स मतलब Cortex में मौजूद होते हैं, ठीक है। वो कहता है site of B cell localization and proliferation. Of course secondary organ है, तो सेकेंडरी ऑर्गन में immune cells लोकलाइज होते हैं और प्रोलिफरेट होते हैं, अपने आप को नंबर में बढ़ाते हैं किसी पैथोजन को देख के। तो Cortex वो वाला रीजन है जिनके अंदर बी सेल्स लोकलाइज भी होते हैं और फोलिकल्स प्रोलिफरेट भी करते होते हैं। बेसिकली आपके इस Cortex के अंदर ना फोलिकल्स होते हैं, क्या होते हैं? फोलिकल्स। फिर इन्हीं फोलिकल्स के अंदर बी सेल्स की लोकलाइजेशन भी होती है और उनकी प्रोलिफरेशन भी होती है। और आपके इन्हीं फोलिकल्स की दो टाइप्स होती है, एक होता है प्राइमरी फोलिकल्स और दूसरा होता है सेकेंडरी फोलिकल्स। अब दोनों डिफरेंट होते हैं, इस चीज को याद रखिएगा कि फोलिकल्स के अंदर बी सेल्स लोकलाइज भी हो रहे हैं और प्रोलिफरेट भी हो रहे हैं। इसी की बुनियाद पर फोलिकल्स की दो टाइप्स होती है, प्राइमरी फोलिकल्स भी होते हैं, सेकेंडरी फोलिकल्स भी होते हैं। अब जो प्राइमरी फोलिकल्स होते हैं वो होते हैं डेंस एंड क्वेसेंट, यानी कि इनएक्टिव होते हैं। इनएक्टिव का क्या मतलब है कि इसके अंदर जो है ना आपके बी सेल्स लोकलाइज किए हुए होते हैं, बैठे हुए होते हैं, आराम से सुकून से रेस्ट करके बैठे हुए होते हैं। लेकिन आपका जो सेकेंडरी फोलिकल्स होता है ये एक्टिव होता है। ये क्या होता है? एक्टिव, यानी यहां पर आपके जो बी सेल्स हैं वो प्रोलिफरेट करते हैं। क्या करते हैं वो? प्रोलिफरेट। जब कोई दुश्मन आएगा तो ये प्रोलिफरेट करेंगे, नंबर में बढ़ेंगे और जाके उसको मार देंगे। मैं रिपीट कर रहा हूं कि फोलिकल्स में बी सेल्स लोकलाइज भी होते हैं, प्रोलिफरेट भी होते हैं। इसी की बिना पर इनके दो टाइप्स होते हैं, प्राइमरी फोलिकल्स और secondary follicles. Primary follicles inactive होते हैं, इनमें वो सिर्फ लोकलाइज किए हुए होते हैं immune cells, बी सेल्स आराम से बैठे हुए होते हैं। जबकि सेकेंडरी फोलिकल्स एक्टिव होते हैं, इनमें आपके जो सेल्स होते हैं बी सेल्स वो एक्टिव होते हैं, प्रोलिफरेट होते हैं और जाके उसको किल करते होते हैं, ठीक है। अब जरा आगे डिटेल में पढ़ते हैं कि इनका जो है ना प्राइमरी फोलिकल्स और सेकेंडरी फोलिकल्स Cortex में कहाँ पे होते हैं और इनकी स्ट्रक्चर किस तरह की होती है, ठीक है। तो ये देखें, वो कहते हैं in outer cortex, outer cortex में primary follicles are dense and quiescent. ये देख लें, ये आउटर Cortex में ये वाला आपका जो फोलिकल्स पड़ा हुआ है ये प्राइमरी फोलिकल है, ये दोनों प्राइमरी फोलिकल है, ये प्राइमरी फोलिकल, ये प्राइमरी फोलिकल, ये डेंस होता है और जो है ना ये आप वहां पे पड़ा हुआ होता है।
अब दूसरे हमारे पास कौन से होते हैं? सेकेंडरी फोलिकल्स होते हैं। वो कहते हैं secondary follicles have pale central, इनका जो सेंटर होता है वो पेल कलर का होता है। ये देखें पेल कलर का होता है, है जर्मिनल सेंटर। जर्मिनल सेंटर मतलब ये अंदर से क्या होते हैं? इम्प्टी होते हैं। अंदर से क्या होते हैं? इम्प्टी, इम्प्टी होते हैं। मतलब इनका जो सेंटर होता है वो पेल कलर का भी होता है और इम्प्टी कलर का भी होता है। और ये होते क्या हैं? एक्टिव, या इनके यहाँ पर सेल्स जो है ना बी सेल्स प्रोलिफरेट करते हैं। तो रिपीट करूंगा, प्राइमरी फोलिकल्स डेंस और क्वाइसेंट होते हैं, आराम से बैठे हुए होते हैं, ठीक है। और जो सेकेंडरी फोलिकल्स होते हैं उनमें जर्मिनल सेंटर्स और पेल सेंटर होते हैं, वो अंदर से इम्प्टी होते हैं और येलो कलर के होते हैं और ये एक्टिव होते हैं, यहाँ पर प्रोलिफरेट करते होते हैं। यहाँ पर देख लें जैसे कि ये आपके पास जो है ना ये डेंस की तरह के प्राइमरी फोलिकल्स पड़े हुए हैं, और यहाँ पर अगर इस, इस पिक्चर में देखें तो ये देखें ये दरमियान में पेल सेंट्रल, पेल कलर का इम्प्टी सा ही इसका ये होता है। तो इम्प्टी जैसे इनको हम pale central, pale centres, germinal centrals जो है ना वो फोलिकल्स भी कहते होते हैं। बस आपके लिए याद करने वाली क्या बात है कि प्राइमरी फोलिकल्स में जो है ना लोकलाइजेशन होती है और यहाँ पर ये इनएक्टिव होते हैं, और आपके सेकेंडरी फोलिकल्स एक्टिव होते हैं और यहाँ पर प्रोलिफरेशन होती होती है, ठीक है। आई होप सो दैट कि आपको समझ आ गया होगा कि ये आपके Cortex में क्या होता है और प्राइमरी फोलिकल्स और सेकेंडरी फोलिकल्स क्या होते हैं। चीज़ें मेरे ख्याल में आपको समझ आ गई होंगी। बाकी मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले समझा दिया है कि जब कोई बैक्टीरिया अटैक करेगा तो आपके बी सेल्स तादाद में बढ़ जाएंगे, बी सेल्स बढ़ेंगे तो आपके Cortex का साइज बढ़ जाएगा, यानी आपके फोलिकल्स का साइज बढ़ जाएगा। अब हम देखते हैं Paracortex. Medulla को हम बाद में देखते हैं, पहले हम देखते हैं कि Paracortex क्या होता है। वो कहता है Paracortex contains T cells. आपको थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा कि ये Paracortex था, इसके अंदर कौन से सेल्स थे? टी सेल्स पड़े हुए थे। अब क्या कहता है, region of cortex between follicles and medulla. तो कहते हैं ये फोलिकल्स, ये देखें ये फोलिकल्स और ये Medulla, तो कहता है उसके बीच में ये वाला रीजन होता है। Contains high endothelial venules through which T and B cells enter from blood. इस लाइन का क्या मतलब है, इसके पीछे क्या कंसेप्ट छुपा हुआ है, तो ये जरा समझाते हैं आपको, जस्ट अ सेकंड। तो हाई एंडोथेलियल वेन्यूल्स, वेन्यूल्स कहते हैं वेसल्स को। बेसिकली जो सिंपल नॉर्मल वेसल्स होती है वो लेट्स सपोज एक वेसल है, उसके अंदर एंडोथेलियल सेल्स होते हैं, उसकी जो वाल होती है यहाँ पर इस तरह के एंडोथेलियल सेल्स लगे होते हैं और उन, उन एंडोथेलियल सेल्स के बीच में इस तरफ कोई स्पेस नहीं होती ताकि ब्लड का जो मटेरियल वो बाहर ना आ सके। लेकिन यहाँ पर वो बात कर रहा है हाई एंडोथेलियल वेन्यूल्स की, यानी जो वेसल्स हैं <coughs> सॉरी, जो वेसल्स हैं वो हाई एंडोथेलियल वेन्यूल्स होती है। मतलब यहाँ पर वेसल किस तरह की होगी कि इसके जो एंडोथेलियल सेल्स होते हैं उनके दरमियान में स्पेस होगी इस तरह। ये देखें अब इन स्पेस से इजीली कोई भी चीज बाहर निकल सकेगी। तो वो कहता है यहाँ से बी सेल्स और टी सेल्स इजीली बाहर मूव करके बाहर यहाँ पे आ सकते हैं। बी सेल्स आ गए, टी सेल्स आ गए। तो सिंपल सी बात बता रहा है कि कंटेन्स हाई एंडोथेलियल वेन्यूल्स, यानी इसकी जो वेसल्स होती हैं उनके एंडोथेलियल सेल्स के दरमियान स्पेस ज्यादा होती है और यहाँ से बी सेल्स और T cells easily move out कर सकते हैं। तो B and T cells paracortex में आ जाएंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि टी सेल्स ने तो इधर ही रहना है Paracortex में, लेकिन बी सेल्स ने कहाँ चला जाना है फिर Cortex में, क्योंकि बी सेल्स की प्लेस क्या होती है Cortex में। तो बी सेल्स Cortex में मूव कर जाते हैं और टी सेल्स जो है ना आपके Paracortex के अंदर ही रहते होते हैं। जो अगली बात हम पढ़ने जा रहे हैं दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये इसके ऊपर जरा ध्यान भी दीजिएगा, ठीक है।
अगली बात क्या है, वो कहता है कि क्या कहता है वो, वो कहता है not well developed in patients with DiGeorge syndrome. वो कहता है आपका जो Paracortex है ये डाइजार्ज सिंड्रोम के पेशेंट में सही तरह से डेवलप नहीं किया हुआ होता। इसका क्या मतलब है? अब आपका जो डाइजार्ज सिंड्रोम का जो पेशेंट होता है उसमें क्या होता है? अच्छा, इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि फेरेंजियल पाउचेस क्या होती है, ठीक है। फेरेंजियल पाउचेस, ये फेरेंजियल पाउचेस वो होती हैं कि जो जब आपका एम्ब्रियो की डेवलपमेंट हो रही होती है तो ये उसमें एक तरह की पाउचेस होती हैं। ये बर्ड्स में और मैमल्स में छह होती हैं और ह्यूमंस में जो है ना ये चार होती हैं। वैसे ह्यूमंस में भी छह ही होती हैं, लेकिन पांचवी और छठी जो है ना आपकी ये चौथी जो है ना फेरेंजियल पाउच में मर्ज की हुई होती है। तो फेरेंजियल पाउचेस बस इतना याद कर लें कि ये जो है ना ये पाउचेस होती हैं जो कि आपके एम्ब्रियो की डेवलपमेंट के दौरान बनी हुई होती है। अब वो कहता है जो डाइजार्ज सिंड्रोम का जो पेशेंट होता है उसकी थर्ड और फोर्थ जो फेरेंजियल पाउच होती है वो मिसिंग होती है, वो होती ही नहीं है। अब इसके पीछे क्या जो ना कंसेप्ट छुपा, वो कहता है कि जो थर्ड फेरेंजियल पाउच है ये बनाती होती है थाइमस, ठीक है। और आपको पता है थाइमस का काम क्या होता है, टी सेल्स की मैच्योरेशन करना, ठीक है। थाइमस क्या करता है, टी सेल्स की मैच्योरेशन करता होता है। अब वो कहता है कि डाइजार्ज सिंड्रोम में जो पेशेंट है उसके पास थर्ड जो है ना वो पाउच ही नहीं बनी है, तो क्या थाइमस डेवलप होगा? ऑफ कोर्स थाइमस डेवलप नहीं होगा। थाइमस डेवलप नहीं हो तो क्या आपके टी सेल्स बनेंगे? टी सेल्स नहीं बनेंगे। तो याद करेंगे आपके टी सेल्स किसको बना रहे थे? आपके टी सेल्स ये Paracortex में नहीं होते टी सेल्स। जब टी सेल्स ही नहीं बन रहे हैं तो क्या आपका Paracortex वेल डेवलप होगा? नहीं, Paracortex वेल डेवलप ही नहीं होगा। तो वो सेम यही बात कह रहा है कि not well developed in patient with DiGeorge syndrome, क्योंकि उनमें थर्ड और फोर्थ फेरेंजियल पाउच नहीं होती। जब थर्ड फेरेंजियल पाउच नहीं होगी तो थाइमस नहीं बनेगा, थाइमस नहीं बनेगा तो आपके टी सेल्स की मैचुरेशन नहीं होगी, मतलब टी सेल्स के जो नंबर है वो कम पड़ जाएंगे, तो टी सेल्स Paracortex को सही तरह से बना नहीं सकेंगे, तो आपको जो Paracortex होता है वो वेल डेवलप्ड नहीं होता। अब यहाँ पर एक और चीज भी होती है कि आपके जो थर्ड और फ्रेंच इसमें एक और भी प्रॉब्लम होता है आपके इसमें, वो क्या प्रॉब्लम होता है डाइजार्ज सिंड्रोम में कि थर्ड थर्ड फेरेंजियल पाउच एक तो थाइमस बनाती है, दूसरा ये साथ में इंफीरियर पैराथायराइड ग्लैंड भी बनाती होती है, और आपकी जो फोर्थ फेरेंजियल पाउच होती है ये आपका सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड भी बनाती होती है। तो ये ये चीज देख लें कि आपकी जो थर्ड फेरेंजियल पाउच है वो इंफीरियर पैराथायराइड ग्लैंड बनाती है और fourth pharyngeal pouch superior parathyroid gland बनाती है। अब जब के आपका जो है ना ये थर्ड फोर्थ फेरेंजियल पाउच ही मिसिंग है तो क्या आपका पैराथायराइड ग्लैंड बनेगा? पैराथायराइड ग्लैंड नहीं बनेगा। तो पैराथायराइड ग्लैंड क्या बनाता होता है? पैराथायराइड हार्मोन बनाता होता है। तो क्या पैराथायराइड हार्मोन बनेगा? नहीं बनेगा। पैराथायराइड हार्मोन का काम क्या होता है कि आपका जो कैल्शियम लेवल है ब्लड में वो क्या करता है? इंक्रीज करता है। तो जब पैराथायराइड हार्मोन ही नहीं है तो क्या ब्लड में कैल्शियम इंक्रीज होगी? नहीं, बल्कि ब्लड में कैल्शियम क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। डिक्रीज होने को हम क्या कहते हैं कि पेशेंट को क्या हो जाएगा? हाइपोकैल्शियमिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइपोकैल्शियमिया, यानी आपके ब्लड में कैल्शियम कम हो जाएगी। और जब ब्लड में कैल्शियम कम होती है तो टेटनी हो जाती है। टेटनी का मतलब उसके जिस्म में कपकपाहट सी फील होगी। मैं इसको रिपीट कर देता हूँ, ये थोड़ा लेंथी था। सिंपल सी बात है कि third pharyngeal pouch inferior parathyroid gland बनाती है और fourth pharyngeal pouch superior parathyroid gland बनाती है। जबकि थर्ड और फोर्थ बनेगी ही नहीं तो क्या आपका पैराथायराइड ग्लैंड बनेगा? नहीं, पैराथायराइड ग्लैंड नहीं बनेगा। जब पैराथायराइड ग्लैंड नहीं बनेगा तो क्या पैराथायराइड हार्मोन पैदा होगा? नहीं, पैराथायराइड हार्मोन ही नहीं बनेगा। जब पैराथायराइड हार्मोन नहीं बनेगा तो क्या ब्लड में कैल्शियम बढ़ेगी? नहीं, बल्कि ब्लड में कैल्शियम क्या हो जाएगी? कम। और ब्लड में कैल्शियम के कम होने को क्या कहते होते हैं? हैपोकैल्शियमिया कहते होते हैं, यानी कैल्शियम कम हो जाती है ब्लड में, तो इसकी वजह से टेटनी हो जाती है, यानी कपकपाहट सी होती है। तो आपका जो डाइजीआर सिंड्रोम का जो पेशेंट होगा, एक तो उसका थाइमस मिसिंग होगा आपके एक्सरे में, दूसरा उसका Paracortex सही तरह से डेवलप नहीं हुआ होगा, तीसरा उसको टेटनी होगी, यानी कि उसको हैपोकैल्शियमिया ब्लड लेवल में उसकी कैल्शियम कम होगी। इसके अलावा डाइजीआर का जो पेशेंट होता है उसको कंजेनिटल हार्ट प्रॉब्लम्स भी होते हैं, दिल के प्रॉब्लम्स भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर आप सिर्फ इतना देख लें कि जो हमने थर्ड और फोर्थ फेरिंजियल पाउच के बारे में बात की है, मैं रिपीट करता हूँ कि थर्ड और फोर्थ फेरिंजियल पाउच थाइमस को नहीं बनाती, थर्ड थर्ड फेरिंजियल पाउच नहीं होती तो थाइमस नहीं बनेगा, तो टी सेल्स की मैचुरेशन नहीं होगी, तो Paracortex सही तरह से डेवलप नहीं होगा। थर्ड और फोर्थ जो है ना इंफीरियर और सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड को बनाती है, तो पैराथायराइड ग्लैंड नहीं बनेगा, तो पैराथायराइड हार्मोन नहीं बनेगा, तो कैल्शियम कम हो जाएगा, हाइपोकैल्शियमिया हो जाएगा, तो इससे टेटनी हो सकती है। अच्छा, ये याद करने का नमूना थोड़ा सा बता दूं कि थर्ड फेरिंजियल पाउच इंफीरियर को बनाती है और फोर्थ फेरिंजियल पाउच सुपीरियर को जाके बनाती होती है। तो ये उसको कैसे जाके बनाती होती है, तो इसके लिए सिंपल सा तरीका है कि थर्ड जो है ना ये कम है, थर्ड क्या है, कम है, तो थर्ड क्योंकि कम है तो छोटा होता है और फोर्थ क्या होता है, बड़ा होता है, तो इसीलिए थर्ड किसको बनाएगा, इन्फीरियर को, और फोर्थ किसको बनाएगा, सुपीरियर को। मेरे ख्याल में काफी हो गया, आपको समझ आ गया होगा यहाँ तक कि ये क्या होता है आपके पास जो है ना डाइजीआर सिंड्रोम क्या होता है। इसके बाद मलिक, मलिक चार्जर निकालें जल्दी कर लैपटॉप का। तो इसके बाद हम जो है ना आगे देखते हैं कि नेक्स्ट क्या होता है हमारे पास। Paracortex थोड़ा सा रह गया, उसको पढ़ लेते हैं जल्दी से। प्लीज खुदा के लिए यार। तो इसमें अब हम देखते हैं कि Medulla क्या होता है, सॉरी Paracortex अभी रहता था कि Paracortex enlarge in an extreme cellular immune response, कि जब कोई भी EBV, EBV Epstein Barr virus, Epstein Barr virus होता है ये, ठीक है, ये एप्स्टीन बार वायरस या कोई भी और वायरल इन्फेक्शन होगा तो देखें ये यहाँ पे टी सेल्स होते थे Paracortex में, तो किसी भी वायरस ने अटैक किया तो टी सेल्स इनके नंबर में बढ़ेंगे, प्रोलिफरेट करेंगे, तो साइज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जब Paracortex का साइज बढ़ जाएगा तो इसे कहते हैं, ये, ये सिंपल सी बात कहेगा कि Paracortex enlarge in an extreme extreme immune response, EBV या वायरस अटैक करेगा तो पैराकॉर्टिकल हाइपरप्लेशिया, यानी हाइपर का मतलब होता है ज्यादा, प्लेशिया का मतलब होता है सेल्स। तो मतलब आपके जो पैराकॉर्टिकल पैराकॉर्टिकल जो सेल्स होते हैं वो बढ़ जाएंगे। पैराकॉर्टिकल सेल्स कौन से होते हैं? टी lymphocytes होते हैं। तो टी lymphocytes बढ़ जाएंगे तो इस तरह लिम्फेडेनोपैथी हो जाएगी, यानी आपको जो lymph node में जो Paracortex होता है वो उसका साइज बढ़ जाएगा, इतना बढ़ जाएगा कि आप उसको इजीली पल्पेट कर सकेंगे। ठीक है, तो मेरे ख्याल में आपको समझ आ गया होगा कि ये क्या होता है Paracortex या पैराकॉर्टिकल क्या होता है। ठीक है, तो हम उसको इजीली पल्पेट कर सकेंगे। तो यही बात मैं सेम दोबारा रिपीट करता हूँ कि ये क्या होता है। वो कहता है कि जब आपका कोई भी एक वायरस, जैसे कि एप्स्टीन बार वायरस या कोई भी वायरस से अटैक करेगा तो आपके पैराकॉर्टिकल हाइपरप्लेसिया यानी Paracortex में जो टी सेल्स हैं वो बढ़ जाएंगे, तो उससे लिम्फेडेनोपैथी यानी उसका साइज बढ़ जाएगा, तो उसको हम इजीली पल्पेट कर सकेंगे। तो मेरे ख्याल में Paracortex और Cortex आपको दोनों जो है ना वो अच्छी तरह से समझ आगे होंगे। अब हम जो है ना ज़रा आगे बढ़ते हैं, आगे हम Medulla की तरफ मूव करते हैं। अब Medulla क्या होता है? वो कहते हैं देखिए Medulla को पढ़ते हैं, कंसिस्ट ऑफ मेडुलरी कार्ड्स, इसमें मेडुलरी कार्ड्स होते हैं। ये देखें ये वाला रीजन जो है इसका, ये वाला, ये इसका मेडुलरी कार्ड्स होता है, ये इसका मेडुलरी कार्ड्स होता है। वो कहते हैं ये मेडुलरी कार्ड्स पर मुश्तमिल होता है। और मेडुलरी कार्ड्स में क्या होते हैं? Closely packed lymphocytes and plasma cells. वो कहता है इसी के अंदर जो मेडुलरी कार्ड्स होता है इसमें प्लाज्मा सेल्स होते हैं, ठीक है, और इसमें जो है ना आपके प्लाज्मा सेल्स के साथ साथ आपके जो है ना ये lymphocytes भी होते हैं। और कहते हैं आगे इसके and medullary sinuses, medullary sinuses कौन से होते हैं? तो ये आपके क्या हो गए, मेडुलरी साइनसेस हो गए। ये देखें जो बीच में ये छोटी छोटी स्पेस रह गई है, ये इसके क्या होते हैं, मेडुलरी साइनसेस होते हैं। और मेडुलरी साइनसेस बिल्कुल वेसल्स की तरह के होते हैं, यानी वेन्यूल्स की तरह के होते हैं, वेसल्स की तरह के होते होते हैं। ठीक है, तो वापस आते हैं थोड़ा सा मेडुलरी कार्ड्स आपने देख लिया कि ये मेडुलरी कार्ड्स होते हैं और मेडुलरी कार्ड्स के अंदर प्लाज्मा सेल्स होते हैं, जबकि आपके मेडुलरी साइनसेस होते हैं। ये मेडुलरी साइनस हमने आपको बता दिया है। थोड़ा सा आगे देखें, वो कहता है कि जो मेडुलरी साइनसेस होते हैं communicate with efferent lymphatics and contain reticulars and macrophages. वो कहता है कि आपके जो ये मेडुलरी साइनसेस होते हैं ये बिल्कुल इस वेसल की तरह के होते हैं और ऊपर से जितना भी lymph होता है ये उसको ड्रेन करते हैं, यहाँ से lymph को ले लेते हैं और lymph को लेके जो जो आपकी इफरेंट लिम्फेटिक है उसको दे देते हैं lymph. सिंपल सी बात है कि ये मेडुलरी साइनसेस जो है ना आपके ऊपर से जितना भी lymph होगा उसको लेंगे और उसको पकड़ कर ड्रेन करके इफरेंट लिम्फेटिक को दे देंगे, जो कि फिर आगे यहाँ से इसको ले जाएगी। अब यहाँ पर एक चीज़ तो यही थी कि मेडुलरी साइनसेस जो है ना lymph को लेता है और lymph को लेके एसोसिएट करता है, किसके साथ कम्युनिकेट करता है, इफरेंट लिम्फेटिक के अंदर। और दूसरी चीज़ जो आपको याद करनी है वो ये है कि आपका जो मेडुलरी कार्ड्स होते हैं उसमें प्लाज्मा सेल्स होते हैं और आपका जो मेडुलरी साइनसेस होते हैं उसमें मैक्रोफेजेस होते हैं। इसको याद करने का सिंपल सा तरीका क्या है, आपने पीएमसी याद कर लेना है, ठीक है। पीएमसी, एम से मेडुलरी, सी से कार्ड्स और पी से प्लाज्मा सेल। सो मेडुलरी कार्ड्स में प्लाज्मा सेल्स होते हैं, जबकि मेडुलरी साइनसेस में जो है ना, मेडुलरी साइनसेस में जो है ना आपके मैक्रोफेजेस। ये कैसे, एम एस से याद करना है, एम एस धोनी से याद कर लें, ठीक है, इंडिया का क्रिकेटिंग का कप्तान है, या फिर आप सिर्फ एम एस से याद कर लें। एम से क्या होगा, मेडुलरी, एस से साइनसेस और एम से दोबारा क्या हो जाएगा, मैक्रोफेजेस हो जाएगा। तो आपके मेडुलरी साइनसेस में क्या होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं, जबकि आपके मेडुलरी कार्ड्स में क्या होते हैं, प्लाज्मा सेल्स होते हैं। तो आपने सिर्फ सिंपल इतना सा याद कर लेना है, ठीक है। तो इसमें इतना सा याद करना सा था, मेरे ख्याल में आसान सा था, अगर कहें तो मैं रिपीट कर देता हूँ, तो मेरे ख्याल में हो गया। अच्छा, यहाँ पर हमने प्लाज्मा सेल्स बार बार पढ़ रहे हैं, तो प्लाज्मा सेल्स क्या होते हैं, इस वक्त मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सी एक वो बताने जा रहा हूँ कि डायग्राम जो कि आपकी immunology के ऊपर घूमेगी, तो वो डायग्राम कौन सी है जिसमें आपकी सारी जो है ना वो घूमेगी आपकी जो है ना आपकी immunology. तो प्लाज्मा सेल्स और कुछ भी नहीं होते, प्लाज्मा सेल्स जो है ना आपके यही होते हैं, आपके बी सेल्स ही होते हैं, लेकिन एक्टिव बी सेल्स होते हैं। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो सिंपल सा है कि सिंपल सा इसमें बता रहा हूँ, प्लाज्मा सेल्स आपको समझ आ जाएगा कि कोई भी मैक्रोफेज आता है, ठीक है, क्या आता है, मैक्रोफेज, जो कि आपके एक फेगोसाइटिक सेल है। Let's suppose ये मैक्रोफेज है, आपका फेगोसाइटिक वो होते हैं जो किसी चीज़ को इंगल्फ कर लेते हैं। अब बाहर से कोई भी पैथोजन आएगा, कोई भी पैथोजन आएगा, अब पहले यहाँ पे ये मैक्रोफेज, ये टी सेल्स ले लें, ठीक है, ये बी सेल्स कर लें और इनको यहाँ पे प्लाज्मा सेल्स कर लें, ठीक है, ये प्लाज्मा सेल्स हो गए। अब वो कहता है कोई भी बाहर से पैथोजन आया, ये कोई भी पैथोजन आया तो वो पैथोजन या एंटीजन सबसे पहले मैक्रोफेज के पास आता है, फिर मैक्रोफेज इस पैथोजन को देता है टी सेल्स को। टी सेल्स पहले कोशिश करता है कि मैं खुद इसको मार लूं, अगर खुद नहीं मार पाता तो ये फिर बी सेल्स के पास हेल्प भेजता है। बी सेल्स को कहता है कि मेरी हेल्प करें। बी सेल्स पहले नेव होते हैं, बच्चे होते हैं, फिर ये एक्टिव होकर प्लाज्मा सेल्स बन जाते हैं, फिर यही प्लाज्मा सेल्स जाके फिर क्या बना देते हैं, एंटीबॉडीज बना देते हैं। और ये एंटीबॉडीज उसी एंटीजन के अगेंस्ट होती है जिसको इन्होंने बनाया होता है। हमने एफएससी में एक लफ्ज सुना था कि एंटीबॉडीज एंटीजन की वजह से बनती हैं और जिसकी वजह से बनती हैं उसी एंटीजन को जाके मार देती हैं। तो इसी तरह से कि जो भी पैथोजन आता है सबसे पहले मैक्रोफेज उसको इंगल्फ कर लेते हैं, इंगल्फ करने के बाद टी सेल्स को देते हैं, टी सेल्स पहले तो खुद मार देते हैं, अगर खुद नहीं मार सकते तो बी सेल्स को बोलते हैं, बी सेल्स प्लाज्मा सेल्स को बोलते हैं, प्लाज्मा सेल्स एंटीबॉडीज बनाते हैं, ये एंटीबॉडीज जाके उसी एंटीजन को मार देती हैं जिसकी वजह से वो बने थे। ये सिंपल सी एक डायग्राम थी, हम इस डायग्राम को आगे डिटेल में इंशाल्लाह पढ़ते रहेंगे। बस आप इतना समझ लेंगे प्लाज्मा सेल्स क्या होते हैं, वो समझाने के लिए मैंने आपको ये छोटी सी डायग्राम समझा दी है। वैसे ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूरी आपकी जो immunology है वो इसी के इर्द गिर्द ही घूमेगी। तो मेरे ख्याल में हमारा Medulla भी खत्म हो गया है, Paracortex, फोलिकल, lymph node हमने सारा पढ़ लिया है। I hope so that कि आपको समझ आ गया होगा। मेरे ख्याल में आज के लेक्चर के लिए इतना काफ़ी है, ठीक है। लेकिन छोटा सा आपको बता दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट भी था। ये अग-, अगला है lymphatic drainage associations, ठीक है। इसको वैसे याद करने की कोई ज़रूरत है नहीं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आप याद करना चाहते हैं तो इसको याद कर लें। इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है, सिंपल रट्टा बेस है। तो रट्टा कैसे मारना है आपने, तो वो यहाँ पर बता रहे हैं कि ये ये कौन कौन से lymph nodes हैं जो सर्विकल और सुप्रा सर्विकल रीजन में पाए गए हैं, ये वाले, और ये कहाँ से lymph को ड्रेन करते हैं, हेड और नेक से, और अगर इनमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, तो ये आपने सिंपल सा याद रखना है। तो कहते हैं मेडियास्टेनल जो lymph node है वो ये वाले हैं, और ये कहाँ कहाँ से ड्रेन करते हैं, ट्रेकिया और एसोफेगस से, और इनकी जैसे कौन कौन सी पैथोलॉजी होती है। तो इसी तरह एक्सिलरी ये वाले हैं lymph nodes, कौन कहाँ कहाँ से ड्रेन करते हैं और पैथोलॉजी क्या होगी, तो सेम आपने सारे जो है ना इसी तरह याद कर लेना है, इनको सिंपल सा रट्टा मार लेना है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन स्टिल अगर आप याद करना चाहते हैं तो इनको याद कर लें कि कौन कौन से जो है ना lymph nodes जो है ना वो कहाँ कहाँ से ड्रेन करते हैं, उनकी अगर ख़राबी हो जाए तो कौन कौन सी डिजीजेज हो सकती हैं। ये चीज़ देख लें कि यहाँ पर जो इस तरह का डाट जो है ना अंदर से जो खाली है डाट, उसको आप पल्पेट नहीं कर सकते, इनको आप पल्पेट नहीं कर सकते, और जो अंदर से भरा हुआ है ये वाले lymph nodes को आप पल्पेट कर सकते हो बाहर से जो है ना, इनको टच करके फील कर सकते हो आप बॉडी पे। अच्छा, ये वाली चीज़ आप याद कर लें, टू मच इंपॉर्टेंट है, बाकी मेरे ख्याल में याद करने वाली चीज़ नहीं है। अगर नहीं याद हो तो it's okay, अगर याद कर लेते हैं तो द बेस्ट है। क्या कहता है, ये भी रट्टा है कि जो वो कहता है राइट लिम्फेटिक जो डक्ट है drains right side of the body, ये बॉडी के राइट साइड से जो lymph है वो ड्रेन करती है अबव डायफ्राम, और डायफ्राम से ऊपर वाला जो है ना वो हिस्सा ड्रेन करती है into junction of right subclavian and internal jugular vein, और उसमें जाके इसको फिर ड्रेन कर देती है। राइट, ये सिंपल से याद करना है, याद करने वाली बात है कि राइट लिम्फेटिक डक्ट ड्रेन्स करती है right side of the body above diaphragm into junction of the right subclavian and internal jugular vein, और thoracic duct drains below the diaphragm and left thoracic को ड्रेन करती है अपर एंड अपर लिम्ब को ड्रेन करती है into junction of left subclavian and internal jugular vein में। वो राइट थी, ये लेफ्ट है, ये याद कर लें। और ये कहते हैं rupture of thoracic duct can cause chylothorax. इसका क्या मतलब होता है कि वो कहता है कि आपकी जो डाइजेस्टिव सिस्टम का जो lymph है, किसका, डाइजेस्टिव सिस्टम के इर्द गिर्द जो lymph होता है, अगर उसमें रप्चर हो जाए तो आपकी जो चेस्ट कैविटी है, आपकी जो चेस्ट कैविटी है उसमें आपका फ्लूइड जो है ना अकोमुलेट कर जाएगा, lymph अकोमुलेट कर जाएगा, और इस डिजीज को या इस कंडीशन को चाइलो भी पढ़ते हैं, काइलोथोरेक्स भी पढ़ते हैं, वहां पर ये इकट्ठा हो जाएगा। यानी आपका डाइजेस्टिव सिस्टम का जो lymph है वो अगर रप्चर हो गया थोरेसिक डक्ट, तो वो आपका lymph जो है ना चेस्ट कैविटी में अकोमुलेट हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा, तो इससे आपको काइलोथोरेक्स हो जाएगा। तो ये सिंपल सा था, इसमें ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये ये जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ये वाला इसका सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको कर लें, ठीक है। बाकी ऊपर वाला ये अगर इसको बस सिंपल सा जो है ना आप देख लें, अगर याद करना चाहते हैं तो बेस्ट है, वरना ये वाला इंपॉर्टेंट था, ठीक है। और ये सारे जो मैंने पढ़ा है ये इंपॉर्टेंट था, सारा ये इंपॉर्टेंट था। आई होप सो दैट कि आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम जो है ना spleen और थाइमस को करेंगे। स्टिल अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप लोग जो है ना वो पूछ सकते हैं। मेरे ख्याल में कोई क्वेश्चन नहीं है, चलें ठीक है, ओके गाइस, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।